माद्रप्रदेश गॉलेर में एक दर्दनाख हाथसे की खवर सामने आ रही है जिसमें एक ओटो और बस की भीड़त हो गई है जापर बताया जा रहा है कि ओटो ओवर लोड था जिसमें ड्राइवर सहीत 13 लोग सवार थे इस हाथसे में एक दर्दन महिला सहीत एक ओटो ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई है और प्राप्त जानकारी के अनुसार मौके पर पहुंची पुलिस ने शवो को निकालने का काम शुरू कर दिया है और घालो को उप्चार के लिए अस्पताल रवाना किया गया है हाला कि इस भीशन टकर में ओटो पुरी तरह शतिग्रस्त हो गई जबकि तीन लोगों को गभी जूट आई है फिलहाल पुलिस मामले की जाच में जूट गई है और यहाँ सभी महिलाएं आंगनवाडी के लिए खाना बनाने का काम करने वाली बताई जा रही है जानकारी अनुसार घटना मंगलवार की सुभा की है जहां गवालियर में सुभा के समय एक आटो गवालियर से मुरेना रोड चमन पार्क की तरफ जा रहा था और बस गवालियर से मुरेना की तरफ जा रही थी तभी आनंदपुर अस्पताल के सामने बस और आटो में टकर ह गई इसमें हैड औन को लेजन आमने सामने की टपकर हुई है जिसमें आटो में सवार 12 महिलाएं और आटो चालक तेरह लोगों की डैथ हो गई है और जो अभी कारण सामने आ रहा है यह महिलाएं वहाँ पे आंगनवाडी में खाना बनाने गई थी रात को और यह दो यह तीन आटो से गई थी जिसमें आटो इनका एक खराब हो गया तो सारे आटो की सवारियां एक ही आटो में होके यह लौट रही थी और चूकि हाईवे है सुभह ट्राफिक कम रहता है तो बस की स्पीड भी मुझे लग रहा है कि तेज होगी क्योंकि आटो का जो सामने का जिस तरह से जो उसकी हालत है वो दिखता है कि टकर काफी तेजर रफ्तार में हुई है और इसमें यह महिलाएं पिंटो पार्क और उसके आसपास के छेट की रहने वाले तो क्या नावे आपका रभी यह मैला एक तोन थी कहां जा रही थी आहनवाडी के लिए खाना बनाने जाती थी सौंबार से मंगलवार को और टेक्सी में जा रही थी और एक्शेंट दिए वीडियो से कहां जाती थी गंगा मालंपुर पे पिंटो पारक से जड़े रुआ से च तो एक अबार मिली है लोटते में बात दुखत है मानी मुखंती से मेरी चर्चा हुई उन्होंने मृत्य परवार को चार लाग हो गए जानी की भोशना की है और इन परवारों के साथ जो भी हम लोग कर सकते हैं वह हम पूरा को है प्योर्पोर्ट क्यानन न्यूज